जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल में देखा है कि जो भी आपका ssc gd का फॉर्म अप्लाई हो रहा है उसमें जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो नॉट वेरीफाई करके, कंटेंट नॉट वेरीफाइड करके शो कर रहा है और कुछ लोगों का पेमेंट स्टेटस भी नहीं शो कर रहा है। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, सरकारी रिजल्ट गूगल पे जाके सर्च करना है और इस वाले पेज पर आ जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों SSC constable GD BSF CISF करके ऐसे करके पेज ओपन होगा, जिसमें इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई है और आपका एप्लीकेशन फ़ीस दिया गया है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो जो एप्लीकेशन बिगिन हो रहा है वो चौबीस ग्यारह, लास्ट डेट इकतीस बारह है, तो इसके बीच में ही आप अप्लाई करें। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होगा लॉगिन का। तो यहाँ पे आप अपनी मेंबर आईडी वो क्लिक करेंगे और पासवर्ड, और यहाँ पे नीचे दिया गया है कैप्चर, तो जो भी कैप्चा है स्मॉल एंड कैपिटल में वो आपको यहाँ पे फिल करके लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है। जब आप लॉगिन करेंगे दोस्तों तो आपके सामने पेज ओपन होगा जो कि आपका फॉर्म होगा वहाँ पे ssc gd का। तो यहाँ पे मैं कैप्चा फिल करता हूँ, उसके बाद लॉगिन करता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मेरी आईडी ओपन हो गई है और आपको यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन स्टेटस पे दोस्तों आप आएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से नोटिफिकेशन आ रही होगी, स्क्रीन दिखाई दे रही होगी। तो इसमें आपको दोस्तों परेशान होने की कोई दिक्कत नहीं है। इसमें ये इस कारण से ऐसा हो रहा है कि जो डेट दी गई है वो आपकी 30 दिसंबर के आसपास ये दोस्तों फॉर्म वेरीफाई होकर आपकी स्क्रीन पर ऑल टोटल वेरीफाई होगा। कुछ दिक्कत रहेगी तो आप उसको करेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो ssc है इस बार वो ऑटो मोड में फॉर्म एक्सेप्ट कर ले रही है और फॉर्म को बाद में वेरीफाई करेगी, यानी जो भी आपकी डिटेल रहेगी वो वेरीफाई आपका 30 दिसंबर से पहले होगा। कुछ भी दिक्कत रहेगी आपको तो करेक्शन डेट यानी 4 से 6 जनवरी को करेक्शन कर सकते हैं, फॉर्म एक्सेप्ट।